आज हम बात करेंगे भाईया फ्लाइट से रिलेटेड तो हमने वीडियो बना दिया आपने देख लिया होगा नहीं देखा दो देख लीजिए हम बात करेंगे आप मालीजिए दिल्ली से अक्सवाइजिट कोई भी कंट्रिस या रहे हैं ठीक है और सिस्टम गवर्मिन ने बन बना रहा हूं ताकि सचाई का पता लगे कि सचाई या फिर फेक न्यूज हो सकती है क्योंकि ऐसा वाक्या सुनने में नहीं आया अलांकि दो लोगों ने पहले भी मुझे बोला लेकिन उनकी बातें पूरी किलियर नहीं करी उन्होंने तो मैं उस पर ध्यान नहीं दिया आए वह उन्होंने वह उत्र है ड्ली में जैसे उत्र तौ वहां पर उन फेस्बूक पर सबाते लिख हl langsam इन यह दो रास्तान या वाले काउंटर पर गे तो उन्हों की जांस वागर थी वह बिल्कुल कीया थे तो उन्होंने उनसे पैसे मांगे जियां सातियों कि पई 25,000 रुपे आप दे दो वरना मैं आपको जेवपूर में आइसलेट कर दूँगा जबकि नियम ये बोलता है कि अगर आपके परिवार में डेथ हो चुकी है गंबीर बिमारी है को इमर्जेंशी है तो आप सबूत के इस पे एक नेता है जो नेता का मतलब समझ रहे हैं आपको वो नेता जी की फेस्बुक से इसलिए मैं बातें नहीं बता रहा हूं कौन है क्या है ये बाते मैं आप लोगों से पूछूंगा क्यूंकि आप लोग वीडियो देखते हो बहुत सारी लोग इंडिया आ रहे हैं आने वाले हो क्या किसी के साथ ऐसा वाकिया हुआ है आप लोगों के साथ अगर हुआ है तो मुझे बताइए भई इस पे हम अलग से पर्टिकुलर एक वीडियो बनाएंगे ताकि लोग सचेत रहे हैं सरकार तक भी ये बात पहुंचे कि ये हो रहा है अकिकत है कि ये बाते कि भई एक आदमी एक मजबूर आदमी विदेश से आ रहा है जिनकी मा मर चुकी वो पहले सी दुखी है कैसे भी करके करजा ले लवा कि वो पहुंचा दिल्ली में एक अधिकारी दवारा पच्चीज आरुपे की गूस मांगी जाती है बेखू जबरजस्ती तरीके से कि जो बंदा आया हुआ था वो अपने मुझे बोलता या अपनी फेसबूख पर बолता तो भी हम समझ लेते लेकिन ये एक पर्टिकुलर दूसरे आदमी की फेसबुक से आ रहा है जो मैं समझ सकता हूँ कि पार्टी का भी एक जोल हो सकता है कि अपनी पार्टी की बढ़ाई क करना या दूसरी पार्टी की मतलब ऐसे करना तो इस बज़े से भी हो सकता इसलिए अगर मैं पुछूंगा आप लोगों से कि बहुत सारे लोग आ रहे हैं या आपके सामने कभी ऐसा वाकिया है तो मैं मेरा नंबर छोड़ रहा हूं आप मुझे बताइए कि हां हमारे साथ भ हुआ तो हम उसको अलग तरीके से वीडियो बनाएंगे नेक्स टाइम में लेकिन यह सुआल सिर्फ पूछने के लिए मैंने डाला है मैंने किसी का यहां पे नाम नहीं लिया कुछ भी नहीं लिया अगर मचाता तो आपके साथ में यह बाते शेयर कर देता लेकिन इन बातो होते जूट है हो सकता है सच होती होगी लेकिन आप लोग बताइए आपके साथ अगर हैसा हुआ तो भाई हम जरूर इस पर विचार करेंगे और इस बात का सचाई का पता लगाएंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मजबूरी में लोगों को ठगा जा रहा है यहां पर भी जै भी शेयर करें ताकि उनको भी पता लगे कि ऐसा हुआ है तो मुझसे जरूर कॉंटेक करें ठीक है साथ यूजय हिंदू वह अंदे माद